स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब जल्दी से आ जाइए, सभी को बता दें। आज की जो क्लास है ये आपकी सिंपलीफिकेशन, आज की क्लास सिंपल इंटरेस्ट। आज हम लोग जानेंगे कि ब्याज क्या होता है। सबसे पहले तो हम लोग इसके ऊपर चर्चा करेंगे कि ब्याज होता क्या है, इसके फार्मूले क्या होते हैं। जैसे हम आपको बता दें सर, ब्याज जो आपका होता है, जैसे आप कोई धन किसी से उधार लेते हो, आपने किसी से एक हज़ार रुपया उधार लिया, इसके बाद में उसको बारह सौ रुपये आपने वापस किया ब्याज सहित, जो वो दो सौ दो सौ रुपये आपने अधिक वापस किए, वही क्या होता है, ब्याज होता है। जैसे हम आपको बताएँ कुछ चीज़ें होती हैं, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए साधारण ब्याज इक्वल टू होता क्या है। जैसे अगर हम साधारण ब्याज इक्वल टू शॉर्टकट में लिखें तो इसको एस आई कह सकते हैं। मूलधन की अगर हम बात करें, मूलधन को हम क्या कहते हैं, शॉर्टकट में इसको कह सकते हैं। इसके बाद में दर को हम शॉर्टकट में आर कह सकते हैं, समय को हम शॉर्टकट में टी कह सकते हैं, मिश्र धन को हम शॉर्टकट में ए कह सकते हैं। ये सारी चीजें इनको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं ना। अब जैसे आपसे फार्मूला पूछा जाएगा कि भैया ये बताइए साधारण ब्याज इक्वल टू फार्मूला क्या होता है, आप सभी को फार्मूला भी पता होना चाहिए कि साधारण ब्याज का फार्मूला आखिर होता क्या है। देखो अगर हम साधारण ब्याज की बात करें कि साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है, तो सबसे पहले तो आप सभी लोग, ये तो आप लोग जान ही गए होंगे कि किसको किससे डिनोट करते हैं। बाद में ये ना कहना कि सर जी आपने शॉर्टकट में फार्मूले लिख दिए, हमको नहीं पता। तभी याद रखना, अगर हम एस आई बनाएं तो वो साधारण ब्याज होगा, पी बनाएं तो वो मूलधन होगा, दर आर बनाएंगे, समय के लिए टी बनाएंगे, मिश्र धन के लिए ए बनाएंगे। ये सारी चीज़ें हम बनाने वाले हैं, ये सारी चीज़ें आप सभी को याद रखनी है कि कहाँ पे क्या बनेगा। अब अगर हम बात करें, हम लोग अगर हम लोग बात करें कि साधारण ब्याज इक्वल टू फार्मूला क्या होता है, साधारण ब्याज यानी कि S I is equal to formula होता क्या है, आप सभी को पता होगा S I is equal to होता है P R T upon hundred. आपको ये फार्मूला याद रखना, हमने आपको पहले ही बता दिया है कि पी की वैल्यू होती है, पी को हम मूलधन कहते हैं, आर को हम दर कहते हैं, टी को हम समय कहते हैं ना। तो इस तरीके से आप लोग याद रखेंगे और सौ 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 जो है वो हम बटे में लगाते हैं। अब अगर आपसे यहीं पर पूछा जाए दर इक्वल टू यानी कि आर बराबर क्या होता है, तो हमेशा ब्याज का गुणा सौ के साथ करेंगे, चाहे दर पूछा जाए, चाहे समय पूछा जाए, चाहे मूलधन पूछा जाए, हर स्थिति परिस्थिति में ब्याज का गुणा ही सौ से किया जाएगा, यानी एस आई इंटू हंड्रेड। अब जो चीज पूछी जा जाएगी, जो बचेगा उसको बटे में पी टी बचा। अब अगर हम टी पूछें यानी कि समय, समय पूछे तो भैया एस आई इंटू हंड्रेड ये भी हो जाएगा, अब बटे में पी आर हो जाएगा। अगर हम आपसे पी पूछें यानी कि मूलधन मूलधन आपसे पूछें तो आप एस आई इंटू हंड्रेड फिर भी करेंगे और बटे में आप क्या कर देंगे, मूलधन पूछा गया, अब आर टी कर देंगे। इसके बाद में अगर आपसे अमाउंट यानी कि मिश्र धन पूछा जाए, मिश्र धन इक्वल टू क्या होता है, ये होता है अमाउंट, इसके बराबर होता है पी प्लस एस आई, है ना। अगर आपसे अमाउंट पूछा जाता है तो पी प्लस एस आई आपका हो जाएगा अमाउंट। बताइए, तो इतनी सारी चीजें सभी के समझ में आ गई होंगी, किसी को कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं? बताइए भाई। अब अगर हम लोग बात करें इसके बाद में, फार्मूले तो आपके ये हो गए, जिसने नोट ना कर पाए हो तो वो नोट कर सकता है, ठीक है। ये आपके होते हैं फार्मूले, S I equal to P R T upon hundred, दर equal to S I into hundred upon P T, समय equal to S I into hundred upon P R, मूलधन equal to S I into hundred upon R T, और मिश्रधन equal to P plus S I आपका होता है, यानी मूलधन प्लस साधारण ब्याज आपका हो जाता है। सभी लोग इस चीज को याद रखेंगे, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब अगर सर हम क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन आपके क्या हैं सभी लोग देखेंगे। सबसे पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, महेश पचासी सौ साठ रुपए की राशि चार प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से दो वर्ष के लिए निवेश करता है। दो वर्ष के बाद उसे चक्रवृद्धि ब्याज की लगभग कितनी राशि प्राप्त होगी, आपको ये बताना है कि दो वर्ष के बाद में वो चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में, चक्रवृद्धि लिखा है क्या लिखा है? अच्छा, चक्रवृद्धि का सवाल आ गया, हम साधारण ब्याज आपको बता रहे थे, एक सेकेंड रुक जाइएगा। अच्छा, पीडीएफ गलत लग गया, चलिए कोई बात नहीं, है ना। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक, चलो पॉइंट पे चलेंगे, सीधा पॉइंट पे बात करेंगे हम लोग। अब आपको हम सबसे पहले तो बताते हैं, देखो अगर आपको मान लो P बराबर अगर आपको दे दिया जाए कि एक हजार रुपया है, कितना दिया जाए, एक हजार रुपया दे दिया जाए। अगर आपको R बराबर पाँच परसेंट दे दिया जाए और समय T बराबर दो वर्ष दे दिया जाए, आपसे सर ब्याज यानी कि एस आई पूछा जाए, साधारण ब्याज यानी कि एस आई पूछा जाए, क्या पूछा जाए? एसआई पूछा जाए तो आप कितना बताएँगे? आंसर बताएँ। आपको सर मूलधन दिया गया है, आपको सर दर दिया गया है, आपको सर समय दिया गया है, आपसे सर साधारण ब्याज पूछ रहा है कि साधारण ब्याज कितना हो जाएगा, आप सभी को बताना है। जितना भी साधारण ब्याज हो जाए, बहुत सिंपल सा सवाल होता है इस तरीके का क्वेश्चन लगाना। सभी लोग समझेंगे कि साधारण ब्याज इक्वल टू होता क्या है, P R T upon hundred होता है। अब सर हमको पी की वैल्यू पता है ऑलरेडी की एक हज़ार है, हमको सर are की वैल्यू पता है ऑलरेडी की पाँच है, हमको सर टी की वैल्यू पता है कि दो है, बट्टे में सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाएँगे, दस पना पचास दूना कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। आंसर भैया कितना आएगा, सौ आएगा। ठीक है, बताइए भाई ब्याज सौ आ गया। यहीं पर आपसे एक चीज और पूछ दी जाती कि भैया अमाउंट और ज्ञात करना है, तो आपको पता है कि amount equal to P plus S I होता है। पी हमारा एक हज़ार है, एस आई हमारा सौ आया है, तो अगर अमाउंट पूछा जाता तो हम अमाउंट कितना कर देते, ग्यारह सौ कर देते। बताओ कोई दिक्कत किसी को? आज बिल्कुल बेसिक से आप लोग सवाल सीखेंगे जिससे कि आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आप गलत ना करें। कल फिर इसका पूरा पीडीएफ लाएँगे, आज पीडीएफ गलत बन गया यार, पीडीएफ बनाना था साधारण ब्याज का, बन गया चक्रवृद्धि ब्याज का, है ना। चलिए खैर कोई बात नहीं है, ठीक है भाई। चलिए अगले प्रश्न पे चलिएगा। अगर आपको P equal to दो हज़ार दे दिया जाए, R equal to दस परसेंट दे दिया जाए, T equal to पाँच वर्ष दे दिया जाए और आपसे अमाउंट पूछा जाए, इसमें अमाउंट में क्या होता है कि आपको ब्याज तो निकालना ही पड़ता है। अगर हम ब्याज पूछ लेंगे तो ब्याज तक ही सीमित हो जाएगा। अमाउंट मतलब मिश्र धन पूछ लिया तो आप ब्याज निकालेंगे तभी अमाउंट बता सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप ब्याज निकालिए, इसके बाद में अमाउंट बता पाएंगे, है ना। तो सबसे पहले ब्याज निकालिए, बताओ भाई ब्याज कितना आ जाएगा, सारे लोग बता देंगे। बहुत सिंपल सा प्रश्न है, आप आसानी से लगा सकते, ठीक है। बताइए, देखो आपको पता है कि एस I equal to हम आपको फार्मूला बता के ही आ गए, P R T upon hundred होते ही है। तो भैया आपको पता है कि S I equal to P की वैल्यू दो हज़ार है, आर की वैल्यू दस है, टी की वैल्यू पाँच है, बट्टे में आप सौ करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, बीस दशामन दो सौ पंचे एक हज़ार, ब्याज हमारा कितना आएगा, एक हज़ार रुपया आ जाएगा। ये हमारा क्या आया, एस आई आया। हमसे लेकिन पूछा क्या जा रहा है, हमसे कहा जा रहा है कि सर अमाउंट बताना है ए। तो भैया पी कितना था, दो हज़ार था, ब्याज कितना आया, एक हज़ार आया, टोटली कितना हो जाएगा, तीन हज़ार हो जाएगा।
बताइए कोई दिक्कत हो, तीन हज़ार रुपया टोटली हो जाएगा। अगर किसी को कोई दिक्कत हो तो हमको बता दीजिए, जिस किसी को भी कोई। आंसर कितना आ जाएगा? आंसर आ जाएगा एक हज़ार, तीन हज़ार, सॉरी, एक हज़ार आपका ब्याज आएगा। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। अगला प्रश्न अगर आपको दे दिया जाए P equal to तीन हज़ार हो, आर इक्वल टू पाँच परसेंट हो, टी इक्वल टू दो वर्ष हो, आपसे एस आई पूछा जाए तो आप कितना बताएँगे? अब तो आप बता ही देंगे, अब तो सारे लोग बता देंगे, किसी का भी गलत नहीं आना चाहिए, सभी का आंसर आ जाना चाहिए जिसका जितना है। बताओ, अब तो हर किसी का आंसर आ जाएगा, किसी का भी गलत ही नहीं होगा। बताओ भाई, जल्दी से बता दो, सारे लोग बता देंगे आंसर की किसका कितना आएगा। बताओ भाई, सभी लोग आंसर बता देंगे जिसका जितना आएगा। देखो बहुत सिंपल सा प्रश्न है, आपको पता है कि sir S I equal to होता क्या है, P R T upon hundred होता है, इतना ही तो होता है एस आई इक्वल. अब भैया पी की वैल्यू कितनी है, तीन हज़ार है, आर की वैल्यू पाँच है, टी की वैल्यू दो है, बटे में दो जीरो से दो जीरो कट जाएँगे, तीन पचे पंद्रह, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ दूना तीन, आंसर कितना आएगा तीन। आपके पूछा क्या गया था, एस आई पूछा। अगर यहाँ भी आपसे अमाउंट पूछ लिया जाता तो आप तीन हज़ार प्लस तीन सौ कर देते, आपका अमाउंट भी आ जाता तैंतीस, आपका अमाउंट कितना आ जाता, तैंतीस सौ आ जाता। बताइए अगर कोई आगे चलें, नेक्स्ट प्रश्न पे चला जाए। अगला प्रश्न क्या है सभी लोग देखेंगे और आंसर बताएँगे। बहुत सिंपल सा प्रश्न है, सारे लोग बता देंगे आंसर कितना आएगा। अगर सर जी आपसे पूछा जाए, यहाँ पर P is equal to आपको दिया गया है पंद्रह सौ, are is equal to आपको दिया गया है दो बीस percent, R is equal to कितना दिया गया है, बीस परसेंट दिया गया है, टी इज इक्वल टू आपको दिया गया है छः वर्ष।
टी इज इक्वल टू छः बस दिया गया है। आपसे sir S I is equal to पूछा जाए तो आप कितना बताएँगे, बता दीजिए। एस आई कितना आएगा? बताइए सर एस आई कितना आ जाएगा, सभी लोग बता देंगे, जिसका भी जितना एस आई आ जाए, अपना अपना एस आई बता दीजिए, इसका कितना आएगा, जल्दी से बताओ। एस आई कितना आ जाएगा, सभी लोग बता देंगे। भाई बहुत सिंपल सा प्रश्न है, आप आसानी से बता सकते कोई भी किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। P is equal to पंद्रह सौ है, आर इक्वल टू बीस है, टी इक्वल टू छः है, एस आई कितना होगा, आपको एस आई बताना है। सारे लोग एस आई बता दीजिए, जिसका भी जितना आए। बताइए भाई एस आई कितना आएगा, सारे लोग बता देंगे। और भाई आपको बता दें, Proveker ऐप डाउनलोड कर लीजिए। Proveker ऐप पर फुल पीडीएफ UPTET के लिए मात्र उनचास रुपये में आपको मिल रहे हैं सारे नोट्स। आराम से आप Proveker पर नोट्स को पढ़िएगा, जब भी आपको समय मिले तब आप पढ़ लीजिएगा, है ना। वहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए सारे नोट्स जो है वो अवेलेबल हैं। तो आप इन नोट्स का फ़ायदा उठाइए मात्र फोर्टी नाइन रुपये में, जिसको भी लेना हो। UPTET का फुल आपको मिल रहा है फुल कोर्स मात्र उनचास रुपये में, तो आप उनचास रुपये में फ़ायदा उठा सकते हैं UPTET का, ऐसे आप समझ लीजिए। और कोर्स अभी नहीं लॉन्च किया गया है, बहुत जल्द कोर्स भी लॉन्च होगा, वो भी मात्र एक सौ उनचास रुपये, वो भी ज़्यादा रुपए में नहीं होगा, मात्र एक सौ उनचास रुपये में कोर्स आपका लॉन्च किया जाएगा। इससे सस्ता कोर्स आपको दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा, एक सौ उनचास रुपये पूरा फुल कोर्स एक सौ उनचास रुपये में कहीं मिल जाए तो आप बताना, वो हमारे ऐप पर मिलेगा Proveker पर पूरा फुल कोर्स, है ना। बहुत अच्छे से हम 136 नंबर लाए थे, आप लोगों को 146 नंबर दिलाने की कोशिश करेंगे अगर आप हमारा थोड़ा भी भरोसा करेंगे। माना कि हमारा कोई सब्जेक्ट कमज़ोर था तब 136 आए, तो भी संस्कृत का हम चयन करते हैं, इसलिए अगर हमारा वो भी सब्जेक्ट मजबूत होता तो हम 146 लाते। अगर आपका मजबूत है संस्कृत या इंग्लिश में कोई सब्जेक्ट तो गारंटी लेते हैं कि आप 146 लाएंगे अगर हमारे साथ बने रहेंगे तो। ऐसे आप समझ लीजिए कि अगर आपको 146 लाना है तो आप इस बैच कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, अपने सभी दोस्तों को बता दीजिए। पीडीएफ मात्र उनचास रुपये में, और जो वीडियो वाला ऑनलाइन कोर्स होगा क्लासेज वाला, वो मात्र एक सौ उनचास रुपये में है। अगर आप कोई ज्वाइन करना चाहते हैं एक सौ छियालीस लिख, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, अपने सभी दोस्तों को बता सकते हैं कि एक सौ उनचास रुपये में और क्या चाहिए, है ना। एक सौ उनचास रुपये में आपको सारा कोर्स मिल रहा है।
और आपको क्या चाहिए एक सौ उनचास रुपये में बताओ, है ना? तो अगर किसी को भी ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसे भी जो भी ज्वाइन करना है ज्वाइन कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी बता दीजिए एक सौ उनचास रुपये में और क्या चाहिए। अब देखो एस आई पूछा गया था, अब तो आप सभी लोग सीख गए होंगे एस आई निकालना। पंद्रह सौ गुणे बीस गुणे छः बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाएँगे, पंद्रह दूनी तीस, तीन सौ हो जाएगा गुणे छः तिछाक अठारह सौ हो जाएगा। कितना भैया ब्याज आ गया? अठारह सौ ब्याज आ गया, क्योंकि दर उसकी बीस परसेंट रखी गई थी और छः वर्ष के बाद में वो धन वापिस किया गया था, है ना? बताओ, अगर किसी को भी कोई दिक्कत हो तो बता दें, किसी को भी कोई दिक्कत हो तो बता दें। चलो भाई आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, सभी लोग देखेंगे और बताएँगे। अगर आपको सर P बराबर एक हज़ार दे दिया जाए, आर की वैल्यू आपसे पूछी जाए, T बराबर पाँच वर्ष दे दिया जाए और ब्याज आपको sir S I is equal to पाँच सौ रुपये दे दिया जाए। आपसे सर are पूछा जा रहा है, आर बताइए। आपसे सर क्या पूछा जा रहा है? आपसे सर आर पूछा जा रहा है, सभी लोग आर बता दीजिए कि आपका आर कितना आएगा। बहुत सिंपल सा प्रश्न है, आप आसानी से आंसर बता सकते हैं, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आर की वैल्यू निकालने में, है ना? आराम से आप लोग आर की वैल्यू निकाल देंगे, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो देखो भाई, अगर आप यहाँ पर एस आई निकालेंगे, सबसे पहले आपको पता है कि आर इक्वल टू फार्मूला क्या होता है, एस आई गुणे सौ बटे पी टी। अब आप ये बताइए, एस आई आपको पाँच सौ दिया गया, इंटू में सौ है, पी आपको एक हज़ार दिया गया, इंटू में टी आपको पाँच वर्ष दिया गया। भैया आप ये बताइए, तीन जीरो से आपके तीन जीरो कट जाएँगे, पाँच से पाँच दसामन पचास हो जाएगा। भैया आर इक्वल टू कितना आ जाएगा, दस परसेंट आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दस परसेंट वार्षिक। आर इक्वल टू वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, दस परसेंट वार्षिक आ जाएगी आर इक्वल टू वैल्यू. बताइए अगर किसी को भी कोई तो, तो हमको बता दें कि सर हमका दिक्कत है, किसी को भी कोई दिक्कत आई हो तो बता दीजिए। सभी का आंसर आ गया होगा दस परसेंट वार्षिक, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं आई होगी ना।
बताओ, किसी को कोई दिक्कत आई कि नहीं आई? एक बार बता दें भाई सारे लोग, अगर दिक्कत नहीं आई है तो आप लोग बता दें। आर बराबर कितना हो जाएगा? दस परसेंट वार्षिक हो जाएगा, है ना। किसी को भी कोई दिक्कत नहीं आई होगी, आराम से आंसर आप लोग ने निकाल लिया। चलिए भाई अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है सभी लोग देखेंगे ना। अगला प्रश्न अगर आपको दे दिया जाए, P बराबर चार सौ रुपये, आर बराबर आपसे पूछा जाए, T बराबर दो वर्ष दिया जाए और एस I बराबर सौ रुपये दिया जाए, आपको आर की वैल्यू निकालनी पड़ जाए तो आप किस प्रकार से निकालेंगे एक बार ये बता दीजिए। अगर आपको आर की वैल्यू निकालनी पड़े तो आप कैसे निकालेंगे सभी लोग बता देंगे, जो भी जैसे निकाले आप लोग बता दीजिए कि सर आप आर की वैल्यू कैसे निकालेंगे, जैसे भी आप निकाल पाए। बताएँ भाई, आर की वैल्यू आप कैसे निकालेंगे एक बार ये बता दीजिए। देखो भाई आप बताओ, आर बराबर आपको पता है कि एस I into hundred अपान में पी टी हो। एस आई कितना है? सौ रुपये है, इंटू हंड्रेड है। पी कितना है? चार सौ है, इंटू भैया दो जीरो से दो जीरो कटे, चार से काटा पच्चीस चाकू सौ, पच्चीस बटे दो आया, दो का भाग लगाएँगे बारह सही एक बटा दो परसेंट आ जाएगी। कितनी आएगी? बारह सही एक बटे दो परसेंट आ जाएगी दर। अगर किसी को भी कोई दिक्कत हुई तो बता दीजिए, बारह सही एक बटे दो परसेंट दर निकालने में, है ना।
आज का सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं ना, इसके आगे का सेशन आपको मिलेगा जब पीडीएफ बना के लाएँगे। कि अभी हमारी क्लास है, थोड़ा समय हो चुका है, तो इसके आगे का सेशन आपको मिलेगा कल, है ना, पूरा तीस मिनट का, उसमें आपके लिए हम पीडीएफ बना के लाएँगे। इस चीज़ को जो भी हमने आपको फार्मूले बताए, जिस तरीके से निकाले जाते हैं मान, वो बताया, सभी लोग अच्छे से याद रखेंगे, है ना। हौसला हमेशा बुलंद रखिए, परेशानियों से कभी मत घबराइए, मंजिल आपको मिल ही जाएगी, ये बात हमारी याद रखना। चलते हैं भाई, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय, टेक केयर।